हाय, कैसे हैं आप लोग? आई होप आप सभी अच्छे होंगे। तो आज की वीडियो में हम लोग कवर करेंगे हमारा जो बुक है BEGE141 और इस बुक के हम लोग क्वेश्चन आंसर पे बात करेंगे जो इम्पोर्टेंट है आपके exam के लिए। आप इसकी प्रैक्टिस कर सकते हैं। ये गेस क्वेश्चन रहेंगे। अगर आप इसकी प्रैक्टिस करते हैं इन क्वेश्चन की तो आपको बहुत सारे टॉपिक इसमें क्लियर हो जाएंगे। तो देखिए, ये जो हमारा बुक है जिसका नाम है अंडरस्टैंडिंग प्रोज, यानी कि आपको इसमें गद्य को समझना है। और इसमें हमारे टोटल जो ब्लॉक दिए गए हैं, चार ब्लॉक है हमारा, और हम लोगों ने ट्राई किया है कि इसमें से सभी ब्लॉक से क्वेश्चन को कलेक्ट किया गया है। तो इसमें हम लोग क्वेश्चन पे एक एक करके बात करेंगे और आंसर के थ्रू मैं आपको ट्राई करूँगी थोड़े थोड़े चैप्टर की जो स्टोरी है उसे भी समझाने का। तो देखिए, हमारा जो पहला क्वेश्चन है ये है कि what is the difference between prose and poetry, यानी कि प्रोज या फिर पोएट्री जो होती है उसके बीच में क्या अंतर है, उसी चीज़ को आपको एक्सप्लेन करना है। तो देखिए, सबसे पहले हम लोग जानेंगे कि आंसर में प्रोज क्या होते हैं। प्रोज को हम लोग सबसे पहले इजी में समझ लेते हैं। तो देखिए, प्रोज का जो मीनिंग होता है यानी कि ऑर्डिनरी राइटिंग, यानी कि एक साधारण राइटिंग होती है। इस तरह से आप इसको समझ सकते हैं। ये बहुत ही इजी लैंग्वेज में एक तरह से लिखा जाता है कि सब कोई इसको समझ सके। पर इसमें देखिए, इसमें हम ग्रामर जो चीज़ें होती है उसको हमें सही तरीके से यूज़ करना पड़ता है। हम एक तरह से ग्रामर चीज़ों को सही से फॉलो करना पड़ता है। अगर हम ग्रामर में कुछ भी मिस्टेक करते हैं तो ये चीज़ें अच्छे से नहीं बैठती, यानी कि राइटिंग अच्छा नहीं लगेगा। अब देखिए, इसमें जो प्रोज जो होते हैं वो जैसे हम लोग एक दूसरे से बातचीत करते हैं तो कन्वर्सेशन में भी हो जाते हैं। टेक्स्ट बुक्स यानी कि स्कूल में जो स्टोरी होती है तो उसमें आप जो टेक्स्ट देखते होंगे तो इस तरह की जो राइटिंग होती है ये भी हमारे प्रोज में आती है। और लेक्चर हो गए, जो क्लास में टीचर जो लेक्चर देते हैं वो भी हमारा इसी में आती है। नॉवेल्स हो गए, शॉर्ट स्टोरी हो गई, फेरी टेल हो गए यानी कि परियों की कहानी हो गई, न्यूज़पेपर हो गए, आर्टिकल हो गए और सब एसेस यानी कि कुछ निबंध भी जो होते हैं वो इसी में आते हैं। यानी कि आपको इतना क्लियर हो गया कि प्रोज क्या होता है और इसमें किस तरह की राइटिंग हमारी आती है। ओके, तो आई होप आपको ये पॉइंट क्लियर हो गया। अब हम आगे देखते हैं। तो आगे जो हमारा दिया गया है कितने टाइप्स के हमारे प्रोज होते हैं। तो देखिए, प्रोज जो होते हैं वो हमारे नॉन फिक्शन भी होते हैं, फिक्शनल भी होते हैं, हीरोइक भी होते हैं और पोएट्री टाइप के भी होते हैं। इस तरह के हमारे प्रोज जो है उन्हें अलग-अलग और टाइप में डिवाइड किया गया है। अब नेक्स्ट हमारा है पोएट्री। तो पोएट्री क्या होती है उससे भी हम लोग जान लेते हैं। तो देखिए, पोएट्री जो हमारी होती है वो स्पेशली एक टाइप की राइटिंग ये भी होती है जो हमारे लिटरेचर में इसे काउंट किया जाता है। पर ये जो राइटिंग होती है इसमें रिदम यानी कि रिदम एक तरह से लय होता है। इसमें ज़रूरी नहीं है कि आप ग्रामर चीज़ों का यूज़ करें, बट आपको एक रिदम के हिसाब से चीज़ों को लिखना पड़ता है।
इसमें आपको शब्दों को एक तरह से अरेंज करना पड़ता है, चीज़ों को समझना पड़ता है, एक तरह से अपनी इमेजिनेशन को आपको बहुत ज़्यादा यूज़ करना पड़ता है कि किस तरह से चीज़ों को हम लिखेंगे कि लोगों को समझ में आए और अच्छा लगे। इसमें देखिए हमारे साउंड, इमेज, आइडिया और भी बहुत सारी चीज़ों को एक तरह से हमें जोड़ना पड़ता है, यानी कि एक तरह से रिदम के रूप में प्रेजेंट करना पड़ता है। तो सिंपली आप इसको समझ सकते हैं कि जो पोइट्री होती है वो एक रिदम टाइप की होती है कि हमें शब्दों को किस तरह से जोड़ना, जोड़ने का एक तरीका आना चाहिए। पोइट्री में एक तरह से लय होता है। अब देखिए यहाँ पर कुछ इसके तत्व दिए गए हैं जो कि हमारे मेन इसके पॉइंट होते हैं जब भी कोई पोइट्री लिखी जाती है। तो जैसे यहाँ पर दिया गया फर्स्ट हमारा metre, rhymes, scheme, verse and stanza type के कुछ इंपॉर्टेंट इसके तत्व होते हैं जिसका यूज़ किया जाता है पोइट्री में। और एक और बात मैं आपको बोल दूं कि आपको अगर देखने में थोड़ी सी भी प्रॉब्लम हो रही है तो इसके नोट्स जो है मैं टेलीग्राम पे अपलोड कर दूंगी, वहाँ से आप इजीली देख सकते हो। देन हमारा नेक्स्ट जो पॉइंट दिया गया है टाइप्स ऑफ पोइट्री। तो पोइट्री कितनी टाइप्स की होती है इसे भी आप कर लीजिएगा। तो पोइट्री चार टाइप की मोस्टली होती है। जैसे यहाँ पर दिया गया है हाइकू, फ्री वर्स, सानेट, लैम्ब्रिक, इस तरह के हमारे चार इसके टाइप्स होते हैं पोइट्री के। तो ये हमारा वन क्वेश्चन रहा, इसे आप अच्छे से देख लीजिएगा और कर लीजिएगा। अब हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है यानी कि सेकंड नंबर हमारा जो क्वेश्चन है, इसमें आपको करना है कि write the full detail about descriptive, narrative and expository prose के बारे में, यानी कि इन तीनों के बारे में आपको पूरा डिटेल में लिखना है। तो हम लोग आंसर देख लेते हैं कि इसमें हमें कौन-कौन से पॉइंट करने हैं। तो फर्स्ट आपको डिस्क्राइब करना है कि और डिस्क्रिप्टिव राइटिंग क्या होती है, यानी कि देखिए इसके नाम से आपको पता चल रहा है कि डिस्क्रिप्टिव यानी कि किसी चीज़ के बारे में वर्णन करना, उसका एक तरह से एक्सप्लेन करना चीज़ों को। तो ये जो राइटिंग होती है इसमें जो राइटर होते हैं तो उनका जो एक तरह से पर्पस होता है कि चीज़ों को किस तरह से वो वर्ड में कन्वर्ट करे, यानी कि उसमें पूरा डिटेल के साथ चीज़ों को एक्सप्लेन करे। ये जो हमारी राइटिंग होती है तो इसमें हर चीज़ को डिटेल में लिखा जाता है और किस किस टॉपिक पे हम लोग इसको एक तरह से डिस्क्राइब करते हैं। तो देखिए ये जो राइटिंग होती है इसमें हम लोग किसी प्लेस के बारे में डिस्क्राइब करते हैं, किसी ऑब्जेक्ट के बारे में हम लोग करते हैं, इवेंट्स के बारे में हम लोग करते हैं। तो इस तरह की आप देखिए कोई भी चीज़ के बारे में आप जब एक तरह से डिस्क्राइब करिएगा तो पूरा डिटेल में करिएगा ना, पूरा एक तरह से अच्छे से एक्सप्लेन करिएगा। अब सपोज़ करिए कि आप किसी प्लेस पे जाते हो, किसी आ, किसी प्लेस पे आप घूमने के लिए जाते हैं, तो वहाँ पर आप एक तरफ से चीज़ों को अच्छे से पूरा डिटेल में एक्सप्लेन करोगे। तो वही चीज़ को जब हम रिटर्न में यानी कि लिख कर किसी के सामने प्रेजेंट करते हैं तो उसे हम लोग डिस्क्रिप्टिव राइटिंग भी बोल सकते हैं। अब आगे हम लोग देखते हैं जो कि हमारा है नैरेटिव टेक्स्ट क्या होता है या फिर नैरेटिव प्रोज क्या होते हैं। तो नैरेटिव यानी कि देखिए हम लोग स्टोरी पढ़ते हैं तो स्टोरी जो होती है लिखी जाती है जिसके द्वारा, यानी कि किसी राइटर के द्वारा। तो जो राइटर होते हैं यानी कि जो उन्हें नैरेटिव कहा जाता है, सिंपली आप इसको समझ सकते हो।
और ये जो राइटिंग होती है इसमें एक तरह से जो राइटर होते हैं वो अपनी इमेजिनेशन को यूज़ करते हैं, वर्ड को किस तरह से ऑडियंस के सामने प्रेजेंट किया जाए कि वो एक तरह से चीज़ों को अच्छे से समझे। जो राइटर होते हैं वो फेरी टेल टाइप की लिखते हैं, ऑटोबायोग्राफी लिखते हैं, न्यूज़ न्यूज़ में जो आप आर्टिकल देखते हैं वो हो गया, और स्टोरी। तो इस तरह की जो चीज़ें लिखी जाती है वो एक नैरेटर के द्वारा ही लिखी जाती है। अब देखिए हमारा जो अगला पॉइंट है, यानी कि अगला जो है एक्सपोजिटरी, तो ये किस तरह की राइटिंग होती है। तो ये जो हमारा जो राइटिंग होती है या फिर ये जो प्रोज होता है, तो इसमें भी चीज़ों को एक तरह से एक्सपोज किया जाता है, तरह से एक्सपोज करके वर्ड में कन्वर्ट किया जाता है। और इसमें भी जो राइटर होते हैं वो एक तरह से चीज़ों को रिसर्च करते हैं पूरा अच्छे से, उसको डिटेल के साथ जब उनको पता चल जाती है तब वो चीज़ों को लिखते हैं, एनालाइज करते हैं, उसमें वो इन्फॉर्मेशन देते हैं, चीज़ों को एक्सप्लेन करते हैं। तो इस तरह से ये भी हमारी, और ये जो हमारी राइटिंग होती है वो स्पेशली आप यहाँ पर देख सकते हैं, जैसे कि जो साइंटिस्ट होते हैं या फिर जो रिपोर्टर होते हैं और हमारे जो निबंध जो होते हैं, मैगज़ीन जो होती है, आर्टिकल जो होती है, इस तरह की राइटिंग में चीज़ों को एक तरह से एक्सपोज करके लिखी जाती है। एक ट्रूथ को जो होता है ना, जो सच्चाई होती है उसको एक तरह से एक्सपोज करके बताया जाता है, ठीक है। तो इस तरह से ये राइटिंग होती है, तो आप इसको देख लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा तीन नंबर है, तो ये हमारा क्वेश्चन है, इसमें आपको करना है कि write the short note of the story Misery, यानी कि ये जो हमारी स्टोरी दी गई है मिजरी, इसके बारे में आपको शॉर्ट नोट तैयार करना है। तो हम लोग अब आंसर को देख लेते हैं। तो हमारा जो आंसर दिया गया है, यानी कि ये जो स्टोरी है, तो देखिए सबसे पहले मैं आपको ये जो वर्ड दिया गया है ना मिजरी, तो इसका मतलब मैं आपको समझा दे रही हूँ सबसे पहले। तो मिजरी का मतलब होता है दुख, कष्ट, पीड़ा। अगर आपने स्टोरी पढ़ी होगी तो आपको पता होगा कि किस टाइप की स्टोरी है। तो देखिए सबसे पहले हम लोग स्टोरी को नीचे समझेंगे, पर इससे पहले ये जो राइटर है उनके बारे में हम लोग जान लेते हैं कि ये जो राइटर है जिनका नाम है एंटोन पॉलविच चेकोव, ये रशियन राइटर है। तो इनके नाम में थोड़ी, तो इनके नाम के प्रोनाउंसिएशन में थोड़ी मिस्टेक हो गई है, तो आप उसके लिए सॉरी, आप देख लीजिएगा। तो देखिए ये जो है हमारे रशियन एक प्ले राइटर है, ये शॉर्ट स्टोरी लिखते हैं और एक तरह से अपने टाइम के ये बहुत ज़्यादा फेमस या आप बोल सकते हो ग्रेटेस्ट राइटर है अपने टाइम के। ये जो मैं आपको पॉइंट बता रही हूँ ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इस सबको आप कर लीजिएगा। तो देखिए ये जो हमारी स्टोरी है इसे लिखी गई है और आई थिंक इसको जो पब्लिश की गई है, अब इसके पब्लिश का डेट आप देख लीजिए यहाँ पर दिया गया। तो इस स्टोरी को यानी कि मिस्ट्री जो स्टोरी है इससे और एट्टी एटी सिक्स में इसे पब्लिश किया गया था। तो ये तो रहा स्टोरी का सम इम्पॉर्टेंट पॉइंट जिससे आप नोट कर लीजिएगा। अब देखिए क्वेश्चन ज़रूरी नहीं कि यही आए, बट क्वेश्चन तो इसी टाइप के आपको आएंगे बिकॉज सभी चैप्टर से आपको क्वेश्चन दिया जाएगा। तो अगर आपको इम्पॉर्टेंट पॉइंट पता होंगे तो क्वेश्चन कहीं से भी आए तो आप इन सारे पॉइंट को उसमें यूज़ कर सकते हैं। अब हम लोग देख लेते हैं कि स्टोरी का थोड़ा सा इंट्रोडक्शन हम लोग देख लेते हैं, इससे आपको आंसर को समझने में इजी होगी। अब देखिए मैं पूरे लाइन को पढ़ के आपको नहीं समझा सकती हूँ, बट मैं स्टोरी को आपको सिंपली शॉर्ट में समझा दे रही हूँ। आगे मैं ट्राई करूँगी कि इन सभी टॉपिक पे एक अलग-अलग वीडियो बने। अब देखिए ये जो हमारी स्टोरी यानी कि मिजरी जो स्टोरी है, तो इसमें जो एक दुख को दिखाया गया, यानी कि एक पर्सन होते हैं जिनका नाम होता है हमारा इयोना पोटोवा। इयोना जो पोटवा होते हैं वो एक तरह से बहुत ही ओल्ड पर्सन होते हैं और ये एक तरह से टांगे वाले जो आप देखते होंगे जो गाड़ी चलाते हैं, टांगा टाइप का पहले होता था, तो उसी को ये चलाते हैं और उसी से अपनी रोजी रोटी करते हैं। और ये स्टोरी में एक तरह से उनके दर्द को दिखाया गया, उनकी एक तरह से फीलिंग को दिखाई गई है। इसमें क्या होता है ना कि इनका जो इनकी वाइफ बहुत पहले मर गई होती है और इनका जो बेटा होता है वो भी एक वीक पहले ही एक तरह से उसकी मौत हो जाती है, जिसके चलते बहुत ज़्यादा दुखी होते हैं। और एक तरह से इनको ना चाहिए कि कोई हो पर्सन जिससे मैं अपनी फीलिंग को शेयर करूँ, यानी कि अपने दर्द को मैं कम करूँ। बट एक्चुअली क्या होता है कि वो खुद को बहुत ज़्यादा अकेला फील करते हैं, बट उनको कोई ऐसा पर्सन नहीं मिलता है जिससे वो अपनी फीलिंग को शेयर करे या फिर उससे अपनी बातों को या फिर वो अपने दुख को उससे बताए, ऐसा कोई नहीं मिलता है। और जो मिलते भी हैं तो वो लोग भी उनकी फीलिंग को इग्नोर करते हैं, बोलते हैं हाँ ये तो सबके संग होता है, ये नॉर्मल बात है, यानी कि कोई भी उनके इमोशन को नहीं समझता है। इस तरह की ये स्टोरी दी गई है, यानी कि एक बुज़ुर्ग यानी कि एक ओल्ड पर्सन की स्टोरी, उनकी फीलिंग को कोई नहीं समझता है, उस चीज़ को यहाँ पर राइटर ने प्रेजेंट किया है। और मैंने बहुत शॉर्टली आपको समझाया, आप स्टोरी पढ़ेंगे तो आपको और डिटेल में समझ में आ जाएगा। यहाँ पर वही चीज़ों को यहाँ पर एक्सप्लेन किया गया है, तो आप इसको देख लीजिएगा। अब लास्ट में क्या होता है, थोड़ी सी मैं स्टोरी आपको बता देती हूँ कि लास्ट में एक इनका जो ये तो घोड़े वाले होते हैं, यानी कि टांगा चलाते हैं, तो इनके पास घोड़ा होता है और लास्ट में इन्हें अपनी फीलिंग को बताने के लिए घोड़े के पास, यानी कि इनका जो अपना घोड़ा होता है उससे वो अपनी फीलिंग को शेयर करते हैं और वो घोड़ा इनकी फीलिंग को समझता है। इस तरह की स्टोरी है, आप इसको पढ़ेंगे तो आपको और अच्छी लगेगी स्टोरी। आप इसको ऑडियो भी सुन सकते हैं। अब देखिए अगला जो पॉइंट आप इसमें ऐड कर सकते हैं कि इसमें मेन कैरेक्टर कौन है, यानी कि जो स्टोरी है तो इसमें जो मेन कैरेक्टर है वो कौन है। तो अभी मैंने जिनका नाम बताया आप इसको कर लीजिएगा। अब देखिए थोड़ा सा अजीब नाम है तो इसके प्रोनाउंसिएशन में थोड़ी प्रॉब्लम हो जाती है, तो आप इसको एडजस्ट कर लीजिएगा। मैंने आपको सिंपली स्टोरी समझा दी और मैं आपको बहुत स्लो करके इसको मूव कर रही हूँ कि आप इसको ईजिली लिख सकें, अदरवाइज़ आप इसको टेलीग्राम से भी ले सकते हैं।
अब देखिए हमारा जो अगला पॉइंट है जिसमें आप इसको लिख सकते हैं, जो कि हमारा है थीम ऑफ स्टोरी, यानी कि जो हमारी मिजरी जो स्टोरी है तो उसका थीम क्या है उसे आप देख लीजिए। तो देखिए ये जो थीम यानी कि इस स्टोरी में जो राइटर है उन्होंने थीम के रूप में सैडनेस को, एक तरह से अकेलेपन को प्रेजेंट किया है कि एक इंसान जो होता है उसे मतलब लोगों की ज़रूरत होती है, यानी कि अपनी फीलिंग को उसे शेयर करने के लिए कोई पर्सन की ज़रूरत होती है और इसी चीज़ को ये जो पर्सन होते हैं उन्हें फील होता है बट उन्हें कोई नहीं मिलता। अब हम लोग फोर नंबर क्वेश्चन पे आते हैं। तो हमारा फोर नंबर जो क्वेश्चन दिया गया है कि write the short note about the story Mother. तो मदर जो स्टोरी है ये भी आपके सिलेबस में दी गई है, तो इस पे आपको एक शॉर्ट नोट लिखना है। हम लोग राइटर के बारे में सबसे पहले जान लेते हैं कि हमें क्या करना है। तो देखिए सबसे पहले आपको राइटर के बारे में थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन तो देनी पड़ेगी, लाइक उनका इंट्रोडक्शन तो आपको देना पड़ेगा। तो देखिए इस स्टोरी यानी कि मदर जो स्टोरी है इसके राइटर है हमारे जॉर्डन लियोन वॉटसन। तो ये जो है इनका जन्म दिया गया यहाँ पर कि 29 जुलाई को हुआ था 1911 में, और इनकी मृत्यु का भी टाइम दिया गया है, इसे भी आप नोट कर सकते हैं, जो कि 29 जुलाई 1985 को हुई थी। और ये जो है वो ऑस्ट्रेलियन नोवेलिस्ट है और इन्हें नोवेलिस्ट प्राइज़ भी मिला हुआ है। तो इस तरह से ये काफ़ी फेमस राइटर है एक तरह से। अब हम नीचे आते हैं, यानी कि हम लोग अब स्टोरी का इंट्रोडक्शन देख लेते हैं कि ये स्टोरी किस टाइप की है। तो देखिए ये जो स्टोरी है स्पेशली मैं आपको इसको शॉर्टली समझा दे रही हूँ बिकॉज आपको आंसर लिखने में थोड़ी ईजी होगी। तो ये जो स्टोरी है हमारी मदर, तो मदर यानी कि इसके नाम से आपको पता चल रहा है कि मदर मीन्स माँ होता है। तो ये जो स्टोरी है यानी कि ये जो राइटर है जिन्होंने लिखा है तो ये खुद के यानी कि खुद के सेल्फ के ऊपर लिखा है इन्होंने, जैसे यहाँ पर दिया गया है all about herself as a mother, यानी वो अपने आप को एक मदर यानी कि उनका क्या कंडीशन था मदर जब वो थी, तो उन्होंने अपने ही कैरेक्टर को पूरा इस स्टोरी में लिखा है। अब इनकी यहाँ पर कैरेक्टर के बारे में सब बताई गई है, इनकी बॉडी, इनकी पर्सनैलिटी कैसी थी वो, यानी कि देखने में कैसी थी। तो ये पतली थी, इनका जो डार्क, इनका जो आइज़ का कलर था वो एक तरह से डार्क था, ब्राउन था, और इनका हेयर ब्लैक था, और इनका फेस जो था वो ऑलवेज एक तरह से सैड रहता था। अब सैड क्यों रहता था? बिकॉज इनकी लाइफ में बहुत प्रॉब्लम थी, इसलिए इनकी लाइफ में अब इतनी सारी प्रॉब्लम होने के लिए अब इनकी हमेशा मतलब खुश नहीं रह पाती थी। इस तरह से इनके कैरेक्टर को यहाँ पर बताया गया। तो ये तो रहा हमारे स्टोरी का इंट्रोडक्शन है कि इसमें मेन कैरेक्टर वगैरह जो भी है वो चीज़ मैंने आपको शॉर्टली समझाया। अब देखिए स्टोरी आपको लिखना है शॉर्टली, तो मैं अब पूरा रीड नहीं करूँगी, मैं आपको सिंपली जो स्टोरी है उसको मैं आपको बता दे रही हूँ। जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर इनका जो चाइल्डहुड था यानी कि इनके बचपन की कंडीशन को यहाँ पर बताया गया है।
तो इनका बचपन का जो टाइम था वो बहुत ही बुरा था, यानी कि आप देखते होंगे अब किसी बच्चे का अगर बचपन ही अच्छा ना हो और एक तरह से वो जब बड़ा भी हो तब भी उसे प्रॉब्लम ही मिले, तो एक तरह से इनकी पूरी लाइफ जो थी वो प्रॉब्लम से घिरी हुई थी, यानी कि इनको बहुत सारे प्रॉब्लम को सामना करना पड़ा था। एक तरह से इनकी जो पेरेंट्स थे जिनका एक तरह से मर गए थे, वो जब पंद्रह साल की थी तभी उनके जो माता पिता थे वो मर गए थे। और एक तरह से आप आगे स्टोरी पढ़ेंगे तो मैं आपको शॉर्टली बता दे रही हूँ स्टोरी कि आप इसको लिख लीजिएगा। स्टोरी है इसमें जो मदर होती हैं तो उनका कैरेक्टर बहुत ही एक तरह से दुख टाइप का रहता है, यानी कि उनकी पूरी लाइफ जो होती है दुख में ही होती है। और वो अपने एक आंट के पास रहती है, यानी कि उनकी एक चाची होती है जिनके पास वो रहती हैं, बट वो लोग भी उनके संग अच्छा एक तरह से बिहेवियर नहीं करते हैं और इसके लिए उन्हें बहुत प्रॉब्लम को फेस करना पड़ता है। और वो कुछ तरीके यूज़ करके वो अपने आप को एडुकेट करने की कोशिश करती हैं। लाइक हॉस्पिटल में उन्हें एक जॉब मिल जाता है, लेकिन फिर भी फिर उन वो क्या करती हैं, वहीं से नर्स में तो जहाँ पर वो काम करती हैं वहीं पर एक बॉय से वो शादी कर लेती हैं, यानी कि एक पर्सन से वो शादी करती है। बट क्या होता है कि उनका जो हस्बैंड होता है वो भी एक तरह से अच्छा नहीं होता है, यानी कि उससे अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी, यानी कि इनके जो हस्बैंड होते हैं तो उन्हें भी अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी पता नहीं होती है और एक तरह से उनकी लाइफ वैसे ही होती है। और इस तरह से उनकी लाइफ जो है पूरी एक तरह से स्ट्रगल से भरी होती है। यही कहानी इसमें दी गई है। अब देखिए, मैंने आपको शॉर्टली आंसर लिखने के लिए मैंने आपको ये जो स्टोरी है मैंने आपको समझाई, अदरवाइज आप इसको थोड़ा सा पढ़ लीजिएगा। Now we come to the next question. हमारा अगला जो क्वेश्चन दिया गया है पाँच नंबर है, जिसमें आपको करना है what type of essay is shooting an elephant. तो ये जो है एक तरह से और निबंध है एक, जिसपे शूटिंग एन एलिफेंट एक निबंध आपके सिलेबस में दिया गया है, तो वो किस टाइप का निबंध है उसे आपको लिखना है या फिर एक्सप्लेन करना है। तो सबसे पहले हम लोग राइटर के बारे में जान लेते हैं कि इसके राइटर कौन है। तो इसके राइटर है जॉर्ज ऑरवेल, ओके। और इनका पूरा नाम यानी कि इनका जो रियल नाम है यहाँ पर दिया गया है एरिक अर्थुर ब्लैरी। और इनका जो जन्म हुआ है 25 जून को 1903 में हुआ था और इनकी मृत्यु जो है 21 जनवरी 1950 को हुई थी। तो देखिए ये तो रहा इनका रियल नेम, बट इनको पेट नेम से भी बुलाया जाता है, जैसे कि यहाँ पर दिया गया, यानी कि राइटिंग के फील्ड में इनको जॉर्ज ऑरवेल के नाम से ही जाना जाता है। और ये जो है वो इंग्लिश नॉवलिस्ट है, एक तरह से निबंधकार है, जर्नलिस्ट है और क्रिटिक्स है। देन हम लोग थोड़ा सा इसके इंट्रोडक्शन को जान लेते हैं कि ये जो हमारा एक तरह से निबंध है वो किस टाइप का है और ये मतलब कब पब्लिश हुआ था। तो देखिए यहाँ पर पॉइंट में दिया गया, इसे आप नोट कर लीजिएगा कि इसका ओरिजिनल जो डेट है इसे पब्लिश किया गया था ट्वेंटी नाइन थर्टी सिक्स को इसे पब्लिश किया गया था और ये कब पब्लिश किया गया था ये सब आप इसमें दिया गया है, इसे आप नोट कर लीजिएगा। जैसे इसे लिटरेरी मैगजीन में पब्लिश किया गया था और ये सारी डिटेल्स दिए गए हैं, इसे आप कर लीजिएगा।
देन हम लोग थोड़ा सा स्टोरी को जान लेते हैं कि ये जो निबंध है इसमें क्या स्टोरी दी गई है, यानी कि किस टॉपिक पे लिखा गया है। तो मैं इसको आपको सिंपली समझाऊँ तो ये जो स्टोरी है, यानी कि ये जो हमारा ये जो दिया गया है, तो ये एक्चुअली जो एक पुलिसमैन होता है जो कि बर्मा का होता है, और ये जो होता है एक तरह से वीक होता है। इसे लोग जो है यानी कि सोसाइटी जो है वो बहुत ही वीक मानती है, माने बहुत कमज़ोर मानती है। तो ये जो आई ये जो हमारा निबंध दिया गया है ना, तो इसमें चीज़ों को दिखाया गया है। ये जो पुलिसमैन होता है तो ये खुद को बहादुर साबित करने के लिए एक बहुत ही इनोसेंट यानी कि एक बहुत ही मासूम सा जो एक हाथी होता है, है उसको वो मार देता है गोलियों से। कि आप देखोगे कि खुद लोग खुद को साबित करने के लिए किस हद तक गिर जाते हैं। और एक्चुअली इसमें जो ये पुलिसमैन होता है ना, तो इसकी भी कोई गलती नहीं होती है, बिकॉज़ ये क्या करता है, इसे भी एक तरह से पता नहीं होता है कि मतलब लोगों को दिखाने के लिए, यानी कि ये मजबूरी में आप बोल सकते हो मारता है, बट इससे गलती होती है। तो इस तरह से ये स्टोरी इसमें दी गई है। तो बाकी आप थोड़ा सा इसको पढ़ लीजिएगा। वैसे आपने ये निबंध जो है पढ़ा होगा तो आपको पता होगा, और तो इस तरह से आप इसको देख लीजिएगा। बस यही इसमें मैं सिंपली आपको समझा दी कि ये जो निबंध है वो किस टॉपिक पे लिया गया है। देन हम लोग इसके थीम पे बात कर लेते हैं कि जो हमारा ये जो निबंध दिया गया है तो उसकी थीम क्या है, उसको सब्जेक्ट क्या रखा गया है। तो देखिए इसमें जो थीम दिया गया है वो है हमारा ब्रिटिश इम्पेरियलिज्म, यानी कि ब्रिटिश जो साम्राज्य है उसको दिखाया गया। तो देखिए उस टाइम का जो ब्रिटिश का जो साम्राज्य था, यानी कि वो बहुत ज़्यादा क्रूर, यानी कि एक तरह से बहुत निर्दयी टाइप का था। उस टाइम जो लोग थे वो एक एक दूसरे को नीचा टाइप का समझते थे, यानी कि एक दूसरे की रिस्पेक्ट तो छोड़ो, एक तरह से सही से बात तक नहीं करते थे। तो वही सारी चीज़ों को यहाँ पर बताया गया है। और इसमें उस समय जो समाज में क्या चल रही थी, लोगों की क्या स्थिति थी, उसको दिखाया गया है। बस यही सब चीज़ें यहाँ पर बताई गई है। ब्रिटिश के साम्राज्य को दिखाया गया है, किस तरह से वो लोग जो आम लोग थे उन पे किस तरह से वो एक तरह से अत्याचार करते थे, ये सब चीज़ों को वहाँ पर एक तरह से डिस्क्राइब किया गया है। बस यही सब चीज़ें इसमें दी गई है, तो इसको आप थोड़ा सा पढ़ लीजिएगा। तो अगला जो थीम है फेयर ऑफ ह्यूमलिज्म, यानी कि देखिए ये जो थीम यानी कि मानव समाज में किस तरह से जो आम लोग होते हैं एक डर को दिखाया गया है। यानी कि देखिए इसमें जो चीज़ें राइटर ने बताई है, यानी कि जो राइटर है उन्होंने दिखाया है कि इसमें जो कैरेक्टर यानी कि जो पुलिसमैन है वो एक्चुअली हाथी को मारना नहीं चाहता है, बट वो क्या करता है कि लोगों के डर से अपने आत्मसम्मान को बचाने के लिए या फिर अपने अपनी बहादुरी को दिखाने के लिए उसे एक मासूम हाथी जो कि बहुत ही शांत रहता है, वो किसी को परेशान नहीं करता है, बट उसे मजबूरी में उसे मारना पड़ता है। बिकॉज़ उसे लगता है कि अगर हाथी ने मुझ पे हमला किया और मैं मर गया तो लोग मुझ पे हंसेंगे कि ये बहुत ही कमज़ोर है, इससे मतलब कुछ नहीं हो सकता है। वो एक अपने आप को वो अच्छा दिखाने के लिए, अपने आप को एक पावरफुल दिखाने के लिए वो एक मासूम से हाथी को मार देता है। तो यहाँ पर कहीं ना कहीं एक डर को दिखाया गया है, एक फेयर को दिखाया गया है कि किस तरह से इंसान को जब डर होता है तो कितनी सी भी बड़ी गलती को कर लेता है इजीली। यानी कि वो करना नहीं चाहता है पुलिसमैन, बट वो लोगों के डर से कि लोग उस पर हंसेंगे, उसको वीक कहेंगे, उसे एक तरह से कमज़ोर कहेंगे और इसलिए वो एक मासूम से हाथी को मार देता है। अब आप ही सोचिए कि कितनी अजीब बात है कि मतलब हम लोग अपने स्वार्थ के लिए हम कि, कितने हद तक नीचे गिर जाते हैं। इसी चीज़ को इस निबंध में राइटर ने दिखाया है और बाकी थोड़ा सा आप इसको डीप में पढ़ सकते हैं। मैं आपको आंसर समझाने के लिए शॉर्टली ये जो स्टोरी है, इसकी जो थीम है उसको मैंने आपको बता दिया। अब देखिए मैंने इसमें दो ही थीम को यूज़ किया है, आप और भी थीम को इसमें यूज़ कर सकते हैं, बट ये भी इनफ है, इसको भी आप लिखते हैं तो ये भी आपके लिए अच्छा रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा छः नंबर है, तो इसमें आपको करना है कि what did Jamaica Kincaid feel when he saw England for the first time. यानी कि इसमें एक एक्सपीरियंस को लिखा गया है इस राइटर के थ्रू, जिन्होंने फर्स्ट टाइम इंग्लैंड को देखा तो उन्होंने क्या फील किया, क्या महसूस किया, उसे ही आपको लिखना है। तो फर्स्ट हम लोग थोड़ा सा राइटर के बारे में जान लेते हैं कि इसके जो राइटर है वो किस टाइप के हैं, उनके बारे में थोड़ा सा हम लोग जान लेते हैं। तो देखिए इनके जो राइटर यानी कि ये जो हमारा एक्सपीरियंस दिया गया है कि जो इंग्लैंड में फर्स्ट टाइम देखती हैं वो है जेमिका केंडिंग्स और इनका जो जन्म हुआ है वो twenty five nineteen forty nine को हुआ था और ये जो थी वो एंटीग्यून अमेरिकन नोवेलिस्ट थी, एक तरह से निबंधकार थी, गार्डनर थी और एक तरह से गार्डनिंग राइटिंग करती थी। यानी कि देखिए गार्डनर जो होता है यानी कि बगीचा के ऊपर वो एक तरह से राइटिंग करती थी, पौधों के ऊपर किस तरह से गार्डनिंग की जाती है उसके ऊपर भी वो एक तरह से राइटिंग करती थी। अब ये जो राइटर है इनके एक्सपीरियंस को हम लिखते हैं कि जब ये फर्स्ट टाइम इंग्लैंड को देखती हैं तो इनका क्या एक्सपीरियंस होता है। तो देखिए इनका जो एक्सपीरियंस होता है यानी कि जो फर्स्ट टाइम जब इंग्लैंड को देखती हैं तो इनका जो सोचती हैं बहुत ही बुरा यानी कि बहुत ही पुअर ओपिनियन इनका होता है। यानी कि ये इंग्लैंड की कल्चर को जिस हिसाब से वो सुनती हैं बचपन में या लोगों के थ्रू, वो एक तरह से ना बहुत ही गलत उनको साबित होता है। यानी कि वो जिस तरह से इंग्लैंड के बारे में सोची थी उसका पूरा उल्टा उन्हें देखने को मिलता है इंग्लैंड में। यानी कि बहुत सारी चीज़ें जो उन्होंने सुनी थी वो ऐसा नहीं होता है और उन्हें लगता है कि ये सारी चीज़ें झूठी है। यानी कि जिस तरह से हमें स्कूल में बताया गया था इंग्लैंड के बारे में वो बिल्कुल भी ऐसा नहीं है। उसका कैरेक्टर, यहाँ वहाँ की चीज़ें, वो सारी चीज़ें एक तरह से बेकार है या बहुत ही नापसंद टाइप की है। वो एक तरह से इंग्लैंड को बहुत ही अगली टाइप का, बहुत ही बदसूरत मानती हैं और उन्हें एक तरह से बहुत ही गंदा टाइप से देखती हैं। यानी कि कुछ चीज़ें उन्हें पसंद नहीं आती है। एक तरह से उनका जो एक्सपीरियंस होता है, जो लोगों के थ्रू वो सुनती हैं, वो सारी चीज़ें उन्हें एक तरह से गलत लगती है। तो यही सारी चीज़ें इसमें बताई गई है कि किस तरह से जो राइटर है वो अपने एक्सपीरियंस को इसमें शेयर करती हैं कि इंग्लैंड को जब वो फर्स्ट टाइम देखती हैं तो वो क्या-क्या चीज़ें देखती हैं। देखिए ये जो पैराग्राफ में था इसको मैंने आपको शॉर्टली बता दिया है और बाकी आप इसको रीड कर लीजिएगा कि उनका क्या ओपिनियन था, यानी कि इसमें जो राइटर है उन्होंने क्या ओपिनियन दी है जब वो फर्स्ट टाइम देखती हैं इंग्लैंड को। अब हम सेवन नंबर क्वेश्चन पे आते हैं जो कि है हमारा, ये भी आपका इम्पोर्टेंट है और इसे आप कर लीजिएगा कि describe the difference between biography and autobiography, यानी कि बायोग्राफी क्या होता है और ऑटोबायोग्राफी क्या होती है उसे आपको लिखना है। और आई थिंक ये आपको पता होगी, बट फिर भी मैं आपको थोड़ा सा इसको समझा दे रही हूँ, ये बहुत ही ईजी है और इसको आप इजीली कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम लोग जानते हैं कि बायोग्राफी क्या होती है, तो इसको हम लोग सबसे पहले इजी में समझते हैं। जैसे यहाँ पर पॉइंट के थ्रू दिया गया है, the story of a person's life written by somebody else, यानी कि देखिए बायोग्राफी का मतलब क्या होता है कि कोई एक स्टोरी, यानी कि किसी पर्सन की स्टोरी जो होती है किसी और के द्वारा, यानी किसी और पर्सन के द्वारा जब लिखी जाती है तो उसे हम लोग बोलते हैं बायोग्राफी। यानी कि आपकी स्टोरी कोई और लिखता है तो वो कहलाएगी बायोग्राफी। यानी कि पहले आपने देखा होगा कि बहुत तरह के ऐसे महान जो नेता थे और बहुत तरह के ऐसे लोग जो थे उन्होंने अपनी आत्मकथा को किसी और के द्वारा लिखवाई है, यानी कि अपने लाइफ के एक्सपीरियंस को वह किसी और राइटर के थ्रू लिखवाते थे कि लोग उससे पढ़े तो उन्हें भी कुछ सीख मिले, उनकी लाइफ में भी वो सारी चीज़ें पता होनी चाहिए। अब देखिए ये जो हमारी होती है यानी कि बायोग्राफी में क्या-क्या चीज़ों को यूज़ किया जाता है और क्या लिखी जाती है। तो बायोग्राफी जो होती है इसमें स्पेशली हम लोग देखते हैं कि पूरा डिटेल के साथ लिखा जाता है किसी पर्सन की जीवनी को, एक तरह से डिस्क्राइब करके लिखा जाता है। इसमें हम लोग उनके एजुकेशन को दिखाते हैं, वो क्या वर्क किए हैं अपनी सोसाइटी के लिए, उनके रिलेशनशिप को दिखाया जाता है, उनकी मृत्यु को, उनके एक्सपीरियंस को बताया जाता है, उन्होंने लाइफ में क्या एक्सपीरियंस किया, क्या उन्होंने लोगों की लाइफ में अपनी वैल्यू को ऐड किया, ये सब चीज़ों को उनको दिखाया जाता है। उनके लाइफ के कुछ, अ, बहुत ही इम्पोर्टेंट इंसिडेंट को प्रेजेंट किया जाता है और इस तरह से लोगों के सामने प्रेजेंट किया जाता है किसी और के द्वारा लिखवा कर। तो आई होप आपको समझ में आ गया कि बायोग्राफी क्या होती है। अब हम लोग ऑटोबायोग्राफी को भी जान लेते हैं कि ये क्या होती है। तो देखिए ऑटोबायोग्राफी जो होती है, यहाँ पर एक लाइन में हम लोग समझ लेते हैं इसकी मीनिंग को। तो ये जैसे यहाँ पर दिया गया है कि the story of a person life written by that person, यानी कि इसमें जो जीवनी लिखी जाती है वो उसी पर्सन के द्वारा लिखी जाती है जिसकी कहानी होती है, यानी कि कोई और इस कहानी को नहीं लिखता है, वो खुद की लाइफ की स्टोरी वो खुद ही लिखता है, तो उसे हम लोग कहते हैं ऑटोबायोग्राफी। तो आई होप आपको पता चल गया।
अब इसमें भी देखिए सेम चीज़ें ही होती है। इसमें भी जो पर्सन लिखते हैं खुद के बारे में तो वो भी वो सारी चीज़ों को लिखते हैं जो उन्होंने अपनी लाइफ में एक्सपीरियंस किया है, जो उन्होंने लाइफ से सीखा है, जो चीज़ें उन्होंने समाज को दिया है या जो उनके जीवन में जो घटनाएँ हुई है, उन सभी चीज़ों को वो अपनी ऑटोबायोग्राफी में खुद से लिखते हैं। अब इसमें देखिए एग्जाम्पल के थ्रू हम लोग देख लेते हैं कि जैसे कि महात्मा गांधी जी की जो उनकी जो जीवनी है, ये जो है वो महात्मा गांधी की आत्मकथा है। और भी अदर जो हमारे जो महान यानी कि जो ग्रेट पर्सन है, उनकी अपनी अपनी लाइफ है और उन्होंने अपने लाइफ को एक तरह से एक बुक के थ्रू यानी कि लोगों के सामने उन्होंने प्रेजेंट किया है। तो कुछ ऐसे भी लोग थे जिन्होंने अपनी आत्मकथा को खुद लिखा है या फिर किसी और के द्वारा लिखवाया है। तो इसमें आपको दोनों के बीच में क्या अंतर है उसी चीज़ को आपको प्रेजेंट करना है, बस यही इसमें है। तो आई होप आपको समझ में आ गया कि बायोग्राफी क्या होती है और ऑटोबायोग्राफी क्या होती है। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं जो कि हमारा आठ नंबर है। तो इसमें आपको करना है कि what is the Gandhi concept of truth. Gandhi ji का जो जीवनी है ये भी आपके सिलेबस में दी गई है, तो उनका क्या कॉन्सेप्ट था, उनकी क्या धारणा थी सत्य को लेकर, उसे ही आपको करना है। तो इसमें भी बहुत सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट है और ये काफ़ी बहुत ही अच्छी बुक है, इसे आपको पढ़नी चाहिए। तो देखिए इसे मैं आपको शॉर्टली समझा देती हूँ कि ये जो इनकी बुक है जिसका नाम है experiment of truth are autobiography, ये इनकी बुक की नाम है। अब देखिए ये जो बुक है इसमें इन्होंने पूरे अपने लाइफ को एक तरह से कवर किया है, यानी कि पूरी लाइफ को उन्होंने अपने चाइल्डहुड से लेकर अपने बचपन के दिनों से लेकर बाकी उन्होंने जो भी चीज़ें अपनी लाइफ में एक तरह से एक्सपीरियंस की है उसे उन्होंने लिखा है। अब देखिए इसे किस तरह से पब्लिश किया गया था उसे हम लोग देख लेते हैं। तो इस बुक को एक तरह से एक बार में नहीं पब्लिश किया गया था, जैसे यहाँ पर दिया गया है कि it was written in weekly instalment and publish in his journal Navjivan. Navjivan नाम का एक पत्रिका थी जो कि वीकली यानी कि हर सप्ताह में एक तरह से प्रकाशित होती थी और उसी में इनके जीवन को यानी कि पार्ट वाइज करके प्रकाशित किया गया था, यानी कि एक बार नहीं प्रकाशित किया गया था। और ये देखिए नाइनटीन ट्वेंटी फाइव से लेकर नाइनटीन ट्वेंटी नाइन तक इसे पब्लिश किया गया था और लोगों ने इसे बहुत ही पढ़ा था, एक तरह से बहुत ही लोगों को सीख मिली थी इस ऑटोबायोग्राफी से। अब हम लोग जानते हैं कि गांधी जी का क्या कॉन्सेप्ट था ट्रुथ को लेकर, यानी कि वो ट्रुथ के लिए उनकी क्या धारणा थी। तो जैसे यहाँ पर पॉइंट में दिया गया है कि गांधी जी जो थे वो हमेशा एक तरह से सत्य को मानते थे। हम सबको पता है कि गांधी जी की जो विचार थी वो एक तरह से सत्य को मानो, यानी कि वो लड़ाई झगड़ा उन्हें पसंद नहीं था, वो एकदम सच्चाई से अपनी लाइफ को जीते थे और वो लोगों को भी यही एक तरह से लोगों को भी वो यही सीख देते थे कि आप अपने प्रति एक तरह से ईमानदार रहो, आपको अपने प्रति ऑनेस्ट रहना पड़ेगा चाहे लोग कुछ भी कहे, और यही आपका सबसे बड़ा गुण है। अगर आप इस चीज़ में एक तरह से छल करते हैं तो ये चीज़ें आपको लाइफ में एक तरह से प्रॉब्लम क्रिएट करेगी। यानी कि देखिए, आपको अपने प्रति एक तरह से ईमानदार रहना है, देन आपको अपने समाज के प्रति यानी कि आपकी जो सोसाइटी है उसके प्रति भी आपको एक तरह से ऑनेस्ट रहना पड़ेगा। यानी कि गांधी जी का जो मेन कॉन्सेप्ट था वो था कि आप अपने प्रति ऑनेस्ट रहना पड़ेगा, तब जाके आप लोगों को भी एक तरह से ऑनेस्टी का ज्ञान आप दे सकते हो। अदरवाइज़ आप खुद ही खुद से झूठ बोलोगे तो वो चीज़ें कैसे होगी। अगर हम लोग कोई गलती करते हैं तो हमें खुद ही पता चल जाता है कि ये चीज़ हमारे लिए गलत है या फिर हम ये गलत कर रहे हैं। वो चीज़ें हमें खुद से आनी चाहिए कि हाँ ये चीज़ गलत है और ये मुझे नहीं करना है। ये इस तरह की इनके कॉन्सेप्ट थे कि हमें खुद के प्रति ही ऑनेस्ट रहना चाहिए। अब यहाँ पर कुछ और पॉइंट दिए गए हैं, इससे भी हम लोग जान लेते हैं कि गांधी जी का क्या विचार था। तो देखिए, गांधी जी जो थे वो सोचते थे कि जो सत्य है वो एक तरफ से उसे खोजा जाता है, यानी कि सत्य जो होता है वो हमारे अंदर ही है और लाइफ का जो अंतिम हमारा जो गोल होता है कि हम सत्य को खोजते हैं, यानी कि हम खुद को ही खोज लेते हैं और हम खुद को एक तरह से कम्प्लीटली पाते हैं और हमें लगता है कि हमारी जो लाइफ है एक तरह से मोक्ष को प्राप्त कर दी गई है, यानी कि हम खुद को ही एक तरह से पा लेते हैं सत्य को खोजते खोजते और हमें मोक्ष मिल जाता है। यानी कि देखिए, सिंपल हम लोग बोले तो गांधी जी सोचते थे कि लोग आपको कुछ भी बोले लेकिन आपको खुद के लिए हमेशा ऑनेस्ट रहना पड़ेगा, खुद के लिए हमेशा आपको सत्य ही रहना पड़ेगा कि आप सत्य के साथ हैं तो ईश्वर भी आपके साथ ही रहेंगे। इस तरह की धारणा थी गांधी जी की। अब हम लोग नौ नंबर क्वेश्चन देखते हैं। तो हमारा ये क्वेश्चन जो दिया गया है तो इसमें आपको करना है कि write some important point of Bertrand Russell autobiography. अब देखिए, इसमें प्रोनाउंसिएशन में थोड़ी सी मिस्टेक हो रही हो तो उसके लिए सॉरी। तो ये एक राइटर है जिनकी ऑटोबायोग्राफी में से आपको सम इम्पॉर्टेंट पॉइंट लिखना है, तो वो क्या है। तो सबसे पहले हम लोग राइटर के बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं कि इनका क्या इंट्रोडक्शन है, उसको हम लोग देख लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए, इनका जो बर्टन जो थे, इनका पूरा नाम यहाँ पर दिया गया कि बर्टन आर्थर विलियम रसल जो थे, तो इनका जो जन्म हुआ था वो 1872 में हुआ था और इनकी मृत्यु जो थी वो 1917 में हुई थी। और ये जो थे और एक तरह से ब्रिटिश फिलोसफर थे, लॉजिशियन थे, एक तरह से निबंधकार थे और सोशल क्रिटिक्स थे। और इनको बेस्ट जो लोग जानते हैं यानी कि इनके वर्क के लिए वो था, इनके जो मैथमेटिकल जो लॉजिक थे ना, यानी कि इस तरह से मैथमेटिक जो चीज़ें थी उसको एक तरह से एक्सप्लेन या जो भी चीज़ इसमें उन्होंने वर्क किया है उसके लिए लोग इनको ज़्यादा जानते हैं। इस तरह से आप इसको समझ सकते हैं। अब देखिए, इनके कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है उसे हम लोग देख लेते हैं कि इनकी जो ऑटोबायोग्राफी है तो उसमें इनके क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट है उसे हम लोग देख लेते हैं।
अब देखिए इनकी ऑटोबायोग्राफी में से दो पॉइंट मैंने लिया है जो कि इम्पोर्टेंट है, आप इसको नोट कर सकते हैं कि इनके क्या इम्पोर्टेंस मतलब पॉइंट है गॉड को लेकर। तो इन्होंने यहाँ पर एक्सप्लेन किया है गॉड को लेकर इनकी जो राय है, यानी कि देखिए जो रसल है उनकी मतलब सोच है कि अच्छे जीवन की परिभाषा यानी कि उसका जो डेफिनेशन है वो सरल और सबसे उत्साहजनक है, जिसका मैंने कभी यानी कि जो ये जो राइटर है यानी कि रसल जो है इन्होंने कभी सामना किया है। और इन्हें लगता है कि अच्छा जीवन वो है जो प्रेम से परित हो, एक तरह से प्रेरित हो, जिसमें नॉलेज हो, जो प्रेम से परित और एक तरह से बहुत सारे नॉलेज हो उसमें, निर्देश हो और एक तरह से प्यार हो और दोनों तरफ से एक तरह से विस्तृत हो जाए। अब नेक्स्ट पॉइंट हम लोग देख लेते हैं जो कि इनकी ऑटोबायोग्राफी में दी गई है, तो इसे आप लोग देख सकते हैं। जो बर्ट्रेंड रसल है इनके अनुसार यानी कि इनके अकॉर्डिंग आत्मा जो है यानी कि हमारा जो सोल है तो वो घटनाओं के आयोजन का एक सुविधाजनक एक मात्र तरीका है। वह कहते हैं यानी कि जो राइटर है रसल, तो उनका मानना है कि हमारा जो ज्ञान है, हमारा जो जीवन है वो अज्ञात है और इससे आत्मा को हम लोग अमर मानते हैं नहीं मानते हैं ये अलग बात है। पर इनका पर इनका मानना है रसल का कि तात्पर्य यह है कि आत्मा की प्रकृति यह है कि वह मनु वो जो है मृत्यु से नहीं बचती है और सूर्य की तरह समय बीतने के साथ ही वो एक तरह से पदार्थ बन के यानी कि एक मटेरियल बन के वो क्या हो जाती है, खो जाती है किसी चीज़ में। तो देखिए इस तरह के कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट इनकी जो ऑटोबायोग्राफी है उसमें दी गई है, तो वहाँ से इसे कलेक्ट किया गया है। आप चाहे तो और भी अदर पॉइंट या कुछ और भी एक्स्ट्रा पॉइंट आप इनकी ऑटोबायोग्राफी से ले सकते हैं। मैं इनको समझाने के लिए आपको दो पॉइंट यहाँ पर मैंने समझाया, आप और भी इसको यूज़ कर सकते हैं। हमारा नेक्स्ट जो क्वेश्चन दिया गया है दस नंबर, तो इस क्वेश्चन में आपको करना है कि write one memory of Queen Victoria biography, यानी कि इस क्वेश्चन में आपको क्वीन विक्टोरिया की जो बायोग्राफी है उसमें से आपको एक मेमोरी को लिखना है। बहुत सारी उनकी मेमोरी है उस बुक में, तो उसमें से आपको कोई एक मेमोरी के बारे में एक्सप्लेन करना है। तो सबसे पहले हम लोग राइटर के बारे में जान लेते हैं कि ये जो राइटर है क्वीन ऑफ विक्टोरिया, उसके राइटर कौन है उनके बारे में हम लोग थोड़ा सा जान लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर उनका नेम दिया गया है जाइल लीटन स्क्रेची। ये जो है वो क्वीन ऑफ विक्टोरिया के राइटर है, यानी कि इन्होंने इसकी बायोग्राफी को लिखी है। और ये जो हमारे राइटर है ये एक इंग्लिश राइटर है, क्रिटिक्स है और ये एक फाउंडिंग है, यानी जो है बॉम्बरी जो ग्रुप है जो कि अमेरिका में है, तो वहाँ के ये एक तरह से फाउंडर है या फिर एक सदस्य है आप बोल सकते हैं। और इन्होंने एक बुक लिखी है जिसका नाम है एमिनेंट विक्टोरियन। ये जो इनकी बुक है तो इन्होंने इनकी जो अधिकतर बुक है तो ये उसमें से बहुत ज़्यादा फेमस है। पहली तो क्वीन ऑफ विक्टोरिया और दूसरी जो है एमिनेंट विक्टोरिया, यानी कि विक्टोरिया जो महारानी विक्टोरिया का जो टाइम था उस टाइम इन्होंने बहुत सारी चीज़ों को एनालाइज़ किया है और बहुत सारी चीज़ों को उन्होंने उस टाइम को अपनी राइटिंग में प्रेजेंट किया है और इसके चलते इन्हें बहुत सारे अवार्ड भी मिले हैं।
तो क्वीन विक्टोरिया की लाइफ के एक हम लोग घटना को जानने से पहले कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट पे हम लोग और बात कर लेते हैं कि क्वीन जो थी वो बहुत ही यंग एज में महारानी बनी थी, यानी कि 18 साल की या 17 साल की थी तब वो की रानी बन गई थी। और देखिए ये जो थी आपका मतलब कि 63 यानी कि 63 ईयर इन्होंने राज किया था और एक तरह से बहुत ही लंबे समय तक ये जो थी वो रानी बनी थी। और इन्होंने बहुत सारी चीज़ों को चेंज किया था अपने समय में, बहुत सारी चीज़ों में बदलाव किया था। स्पेशली ये जो थी इन्हें कला से बहुत ज़्यादा प्यार था। अब हम लोग इनकी जो लाइफ से कुछ रिलेटेड एक पॉइंट पे हम लोग बात करेंगे और मैं आपको स्लोली करके बस हिंदी में एक्सप्लेन कर दे रही हूँ कि इनकी लाइफ, आप कुछ और भी पॉइंट इसमें ऐड कर सकते हैं जो आपको अच्छा लगे इनकी लाइफ का। और ये जो थी वो काफ़ी ज़्यादा एक तरह से मैच्योर थी, तभी तो इन्हें इतनी जल्दी यंग एज में इन्हें महारानी बनाया गया था। और इनकी लाइफ से एक इंसिडेंट ये है कि ये फूलों को बहुत ज़्यादा प्यार करती थी, फूलों से इन्हें बहुत ज़्यादा लगाव था और उसी पे ये इंसिडेंट है, यानी कि फूलों को जब भी देखती थी तो वो बहुत सारी चीज़ों को याद करती थी। तो एक बार क्या होता है कि वो खुद से ही बातें करती हैं फूलों को लेकर, उनकी राय वो बताती हैं कि फूल जो होते हैं वो बहुत ही नाजुक होते हैं और उन्हें अगर संभाल के रखा जाए तो वो काफ़ी लंबे समय तक रह जाते हैं। और फूलों को लेकर उनका मानना था कि फूल जो होते हैं वो एक प्यारी सी याद के रूप में रहते हैं हमारी ज़िंदगी में। और एक बार क्या होता है कि वो फूलों को देखकर अपने प्रिंस यानी कि जब से उनसे शादी होती है, उनके प्रिंस यानी कि उनके हस्बैंड से जब उनकी शादी होती है तो वो उस चीज़ को याद करके बहुत ज़्यादा एक तरह से इमोशनल हो जाती हैं या फिर अपने पिछली जो यादें हैं उसे वो याद करती हैं। और इस तरह के उनके कुछ इंसिडेंट दिए गए हैं, इसको आप थोड़ा और डीपली लिख सकते हैं। अदरवाइज़ अगर आपने इनकी जो बुक है उसको पढ़ी होगी या फिर आपकी बुक में जो दी हुई है तो आप उसने पढ़ा होगा तो उसमें बहुत सारी ऐसी इनकी घटनाएँ दी गई है जिससे आप कोई एक लिख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा 11 नंबर है, What does Annie called her diary and what are her reason for writing a diary? तो इसमें जो एनी थी वो अपनी डायरी को किस नाम से बुलाती थी और उसका क्या रीज़न था डायरी लिखने का। तो देखिए ये जो हमारी राइटिंग यानी कि ये जो डायरी लिखा गया था उसका नाम था the diary of a young girl नाम की एक लड़की थी जिसका नाम था एनी, जिसने इस डायरी को लिखा था। और ये जो डायरी है वो काफ़ी ज़्यादा फेमस हुई थी, लोगों ने बहुत ज़्यादा इसको पसंद किया और अभी तक लोग इसको पढ़ते हैं, यानी कि इसमें बहुत सारी चीज़ों को लिखी गई है। आपने बहुत तरह के ऐसी सुनी होंगी कि लड़कियाँ या कोई भी जो होता है वो डायरी लिखते हैं, अपनी पर्सनल लाइफ को एक तरह से शेयर करते हैं। जब वो किसी से खुलकर बात नहीं कर पाते हैं तो वो डायरी लिखते हैं। तो इसी टाइप की एनी जो थी वो डायरी लिखती थी और इसी डायरी को पब्लिश किया गया था जबकि बहुत ज़्यादा फेमस हो गई थी। तो इसमें के कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट यानी कि आंसर में हम लोग जान लेते हैं जो हमारी डायरी है उसे कब पब्लिश किया गया था, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट।
तो देखिए, ये जो डायरी है इसे पब्लिश किया गया था 1947 में, और ये जो डायरी है लिखी गई थी एनी के द्वारा। एनी जो थी बहुत छोटी थी, तेरह साल की थी, और उसके तेरहवें बर्थडे पर इसे पब्लिश किया गया था। और उसने अपनी लाइफ में बहुत सारी चीज़ों को देखा था और एक तरह से बहुत सारी चीज़ों को उसने अपने इस डायरी में लिखा था जो कि लोगों ने बहुत ज़्यादा पसंद किया था। अब देखिए, हम लोग मेन पॉइंट पे आते हैं कि ये जो डायरी है तो इस डायरी को एनी जो थी वो किस नाम से बुलाती थी उसे हम लोग देख लेते हैं। तो देखिए, हर जो राइटिंग होती है कुछ लोग अपनी स्टाइल से लिखते हैं, कुछ अपने अकॉर्डिंग लिखते हैं। तो डायरी स्पेशली हम लोग लिखते हैं तो ये जो एनी थी वो उस टाइप से डायरी नहीं लिखती थी। ये क्लासिक फॉर्म में डियर डायरी बोलकर नहीं लिखती थी, जबकि वो इसका नाम रखी थी किटी। तो उसने जितने भी अपने लेटर को डायरी में जो भी चीज़ें लिखी है वो हेलो किटी करके उसने अपने सारे एक्सपीरियंस को, जैसे हम लोग किसी से बात करते हैं तो अपने डायरी को किटी, प्यार से किटी करके बोलती थी और उसी से वो एक तरह से लेटर लिखती थी या अपनी फीलिंग को या फिर अपने डे के पूरी बातों को वो लिखती थी। तो ये नाम आप याद रखिए कि किस नाम से जो एनी थी वो अपनी डायरी को बुलाती थी। अब हम लोग जानते हैं कि जो एनी थी वो डायरी क्यों लिखती थी, यानी कि क्या रीज़न था कि उसे डायरी लिखना पड़ता था। तो देखिए, डायरी लिखने के एक तो रीज़न ये होते हैं कि हमारे पास कोई अच्छे दोस्त नहीं होते हैं जिससे हम अपनी बातों को शेयर करें या फिर खुलकर हम बात करें। तो एनी की भी जो सिचुएशन थी सेम थी, उसके पास दोस्त थे, फैमिली थे, बट फिर भी वो किसी से खुलकर बात नहीं करती थी। तो इसलिए उसने डिसाइड किया कि वो अपनी फीलिंग को, अपनी जो रूटीन है या फिर वो जो भी चीज़ करती है, उसकी लाइफ में जो भी चीज़ें हैं, उसकी जो भी फीलिंग है, तो वो एक तरह से अपनी डायरी में लिखेगी, यानी कि अपनी डायरी में सारी फीलिंग को उसने लिखा। और स्टार्टिंग में तो वो काफ़ी हँसी टाइप की, मतलब कि अनमेच्योर टाइप की बातों को लिखती, पर बाद में उसने बहुत ऐसी चीज़ों को लिखा जिससे लोगों को सीखने को भी मिले, हर एक ट्रूथ को लिखा। तो इस तरह से मतलब ये रीज़न था उसके लिखने का कि वो किसी से अपनी फीलिंग को शेयर नहीं कर पाती थी। तो उसने इस चीज़ को ट्राई किया कि मैं डायरी में लिखूँ अपनी फीलिंग को, और उसे भी नहीं पता था कि उसकी डायरी इतनी ज़्यादा पॉपुलर होगी इन द फ्यूचर में। और उसको राइटिंग का बहुत ज़्यादा शौक़ था जो एनी थी, तो वो पूरे एक तरह से अच्छे वे में वो अपनी डायरी को लिखती थी। तो यही रीज़न था। तो हम आगे देखते हैं हमारा जो अगला क्वेश्चन है जो कि बारह नंबर है और आई थिंक ये लास्ट क्वेश्चन है। तो इसमें आपको करना है कि mention three features of Nehru's prose style in the letter the quest of man, यानी कि आपको इसमें तीन विशेषता लिखनी है जो नेहरू जी ने अपनी बेटी यानी कि अपनी डॉटर जो इंदिरा गांधी थी जिनको इन्होंने लेटर लिखा था जिसका नाम था क्वेस्ट ऑफ मैन यानी कि मनुष्य की खोज, ऐसा कुछ उन्होंने जो लेटर लिखा था उसकी आपको तीन विशेषता लिखनी है।
तो सबसे पहले हम लोग जानते हैं कि ये जो लेटर था नेहरू जी ने अपनी डॉटर को लिखा था इंदिरा गांधी को, तो वो जो लेटर था उन्होंने क्यों लिखा था, या इंदिरा गांधी काफ़ी छोटी एज की थी, बहुत छोटी थी वो, और वो अपनी बेटी से ज़्यादा बातचीत नहीं कर पा रहे थे। उस टाइम वो इलाहाबाद में थे, तो वो अपनी बेटी को लेटर लिखे थे और इस लेटर को बाद में पब्लिश किया गया था और लोगों ने इसे काफ़ी पसंद किया गया था। तो देखिए यहाँ पर जैसे पॉइंट के थ्रू समझाया गया था कि जो लेटर लिखा गया था नेहरू जी के द्वारा लिखा गया था इंदिरा गांधी को, और ये जो था इसे ओरिजिनली पब्लिश किया गया था 1929 में इलाहाबाद में जब ये थे। और इन्होंने काफ़ी एक तरह से इसमें जो इन्होंने लेटर लिखा था वो करीब तीस लेटर थे जिसे पब्लिश किया गया था। और उस टाइम जो इंदिरा गांधी थी उनका जो एज था वो बस दस साल की थी और इस लेटर को उन्होंने लिखा था। तो उसमें उन्होंने ऐसी ऐसी बातों को लिखा था नेहरू जी ने जो उनकी बेटी को समझनी चाहिए और आई थिंक हम सभी को जानना चाहिए। उन्होंने नेचर के ऊपर ऐसी चीज़ों को लिखा है, मानवता क्या होती है, प्रकृति के ऊपर उन्होंने बताया है कि जब मनुष्य नहीं थे तो हमारा जीवन कैसा था, और बहुत सारी चीज़ों को उन्होंने उस लेटर के थ्रू समझाया इंदिरा गांधी जी को। अब हम लोग देखते हैं कि नेहरू जी ने उस पत्र में यानी कि उस लेटर में क्या-क्या तीन क्वालिटी यानी कि स्टाइल को उन्होंने यूज़ किया है, उसको हम लोग देख लेते हैं। तो उस लेटर में उन्होंने अपनी भाषा शैली का प्रयोग किया है, उन्होंने हिंदी साहित्य को एक अच्छे रूप में प्रेजेंट किया है, हिस्ट्री को, इंडिया की जो हिस्ट्री है या फिर जो साइंस है उसको किस तरह से जोड़ा जाए, इन सारी चीज़ों को उन्होंने बताया है अपने लेटर के थ्रू। अपनी बुद्धिमानता यानी कि अपनी जो इंटेलिजेंस है उसको भी उन्होंने दिखाया है और एक तरह से अच्छे रूप में प्रेजेंट किया है। अलंकार का उन्होंने यूज़ किया है। मतलब देखिए अब वो इतने ज्ञानी थे और उन्होंने उसके अकॉर्डिंग चीज़ों को बहुत ही सिंपल तरीके से लिखने का ट्राई किया गया। तो यहाँ पर तीन पॉइंट दिए गए हैं, इन तीनों पॉइंट को आप लिख लीजिएगा। तो देखिए सिंपल कुछ क्वेश्चन थे जो मैंने आपकी बुक्स में जो भी सिलेबस दिए गए थे उनसे मैंने कलेक्ट करके बनाया है अपने अकॉर्डिंग। अब ये गेस क्वेश्चन है, आप इसकी प्रैक्टिस कर सकते हैं और इसमें बहुत सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट है जिसको आप नोट कर सकते हैं और आपके exam में ये काफ़ी हेल्पफुल रहेंगे, तो आप इनकी प्रैक्टिस कर सकते हैं। और लास्ट अगर आपको क्वेश्चन समझ में आए और आपको इससे थोड़ी भी हेल्प हुई हो तो please like and comment and please subscribe this channel guys. And last, thanks for watching this video. Bye, take care.